सो हेलो तो फ्रेंड्स तो आज हम बात करने वाले हैं चाइना के yang_wang-05 जहाज़ के बारे में। चलो तो देखते हैं। हाल ही में यह जहाज़ श्रीलंका के हम्बनतोटा बंदरगाह पर रुका हुआ था। यह बंदरगाह चाइना ने अपने पैसे से डेवलप किया है, क्योंकि यह जहाज़ भारत के लिए खतरा भी साबित हो सकता था। इसका कारण है यह जहाज़ की कुछ खास बातें हैं। इस जहाज़ की लंबाई लगभग तीन सौ पैंसठ फीट है। इस जहाज़ में रडार और सैटेलाइट बड़े प्रमाण पर लगाए हुए हैं। यह सैटेलाइट 750 किलोमीटर के अंदर किसी भी गतिविधियों पर नज़र रख सकता है। इसका नुकसान भारत को होगा, इसका नुकसान भारत को होता। दक्षिण एरिया में भारत का इसरो स्थापित है और यहाँ दक्षिण में विमान युद्ध पोतों का अड्डा है। इनकी खुफिया जानकारी मिलने की शंका आमतौर पर थी और चाइना को यही साजिश नाकाम हो गई। और यहाँ दक्षिण में और चाइना की यही साजिश नाकाम हो गई, क्योंकि उसे लग रहा था कि भारत को हम्बनतोटा बंदरगाह के मामले में उलझा के रखे और भारत ताइवान के मैटर में ना आए। यह यह चाइना की साजिश थी, क्योंकि चाइना ताइवान को अपने कब्जे में करने के चक्कर में है और चाइना कहता है कि ताइवान हमारा ही है। ताइवान खुद को पीआरसी कहता है। PRC means people Republican China कहता है और ताइवान खुद को कहता है RC. RC means Republic China. आप चाइना की आदत समझ सकते हो, जो आपको दिखा उस पर कब्जा बना लो, यह कभी सुधर नहीं पाएगा। फिर बाद में भारत सरकार ने श्रीलंका पर बड़ी तौर पर दबाव बनाया और श्रीलंका को कहा, चाइना हमारी खुफिया गतिविधियों पर नज़र रख रहा है। इस यांग फा इस yang_wang-05 जहाज़ की मदद से यह इस जहाज़ को तुरंत जाने के लिए कही है। भारत के दबाव में श्रीलंका ने इस जहाज़ को निकलने के लिए कहा और यह जहाज़ चला गया चाइना का। तो दोस्तों, चाइना को पता नहीं है, यह जो भारत है 1961 का भारत नहीं है, यह जो भारत है यह 2022 का नया उभरता हुआ भारत है और यहाँ से करारा जवाब मिलेगा। जो भी हम पर हमला करेगा उसको एकदम करारा जवाब दिया जाएगा। भारत माता की जय, जय हिंद।